Hello friend, this is Abhishek Pandey, your agriculture mentor, और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Agripoo. तो कुछ बच्चों का मतलब उनका डाउट था कि सर RAEO का जो एग्ज़ाम हुआ था, rural agriculture extension officer Madhya Pradesh में जो वैकेंसी थी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की, ठीक है, तो उसका रिज़ल्ट कब आएगा, क्योंकि काफ़ी दिन बीत चुके हैं। जो एग्ज़ाम हुआ था वो 22 जून के आसपास हुआ था, ठीक है, तो उसका रिज़ल्ट, सॉरी 22 जुलाई के आसपास हुआ था, तो उसका रिज़ल्ट कब आएगा। तो चलिए, मैंने कुछ एनालिसिस किया है, उसके आधार पे मैं बता सकता हूँ कि रिज़ल्ट कब आएगा। तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखते रहिएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग मध्य प्रदेश के ऑफिशियल वेबसाइट पे हम लोग जाएंगे, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट पे हम लोग जाते हैं। कुछ नहीं करना है आपको, एम पी ई एस बी लिखना है, ठीक है। ये देखिए मध्य प्रदेश का ऑफिशियल वेबसाइट खुल गया है। अब यहाँ आइए, इंग्लिश पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए एक चीज़ आपको मैं दिखा रहा हूँ कि यहाँ देखिए रिजल्ट का सेक्शन है। इस रिजल्ट के सेक्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ देखिए एंट्रेंस टेस्ट, बाकी सब रिक्रूटमेंट टेस्ट जो है उनका रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, ठीक है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। तो यहाँ देखिए एक एग्ज़ाम की हम लोग बात करते हैं। एग्ज़ाम देखिए, जो एग्ज़ाम का नाम है ग्रुप टू, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ग्रुप टू सब ग्रुप फोर सहायक संपरीक्षक and patwari and other post combined recruitment test. तो ये कंबाइंड टेस्ट हुआ था जो कि 30 जून को इसका एग्ज़ाम हुआ था। 30 जून 2023 को ये रिक्रूटमेंट आई थी, आ, मतलब इसका रिजल्ट आया था, ठीक है। अब इसको समझते हैं कि ये जो रिक्रूटमेंट आई थी ये कब आई थी, इसका एग्ज़ाम कब हुआ था और इसका डिक्लेयर मतलब रिजल्ट कब डिक्लेयर किया गया है। रिजल्ट तो 30 जून को आया है। तो इसके लिए हम डैशबोर्ड में जाते हैं। अगर आप डैशबोर्ड में जाएंगे, ऊपर आते हैं हम लोग, ये डैशबोर्ड है, ठीक है। देखिए डैशबोर्ड में अगर देखा जाए, ये डैशबोर्ड में देखिए वो जो हम एग्ज़ाम की बात कर रहे थे उस एग्ज़ाम का देखिए यहाँ ये है रिजल्ट है। देखिए वो जो एग्ज़ाम हुआ था 2022 में उसकी वैकेंसी आई थी, जो हम बोल रहे थे अभी सहायक संपरीक्षक and other equivalent direct and backlog combined recruitment exam. तो उसकी रिक्रूटमेंट कब आई थी? 2022 में आई थी। देखिए इसको डिटेल में आप पूरा देख लीजिए, समझने की कोशिश करिए। रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम था ये, ठीक है। और ये जो रिज़ल्ट आई थी आपकी, आवेदन पत्र इसका स्टार्ट हुआ था एक तारीख को, ठीक है। आवेदन पत्र स्टार्ट हुआ था पाँच अप्रैल, पाँच जनवरी 2023 को, ठीक है। पाँच जनवरी 2023 को इसका एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और इसका जो एग्ज़ाम हुआ था, इसका जो एग्ज़ाम हुआ था, मैं दोबारा उसको ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है।
देखिए इसका जो एग्ज़ाम हुआ था, स्टार्ट डेट ऑफ फॉर्म पाँच जनवरी दो हज़ार तेईस को आया था इसका एग्ज़ाम, ठीक है। एग्ज़ाम लास्ट डेट था आपको पता ही है चौबीस जनवरी, मात्र बहुत कम समय के लिए, एक महीने के लिए एग्ज़ाम का रहता है डेट। एग्ज़ाम हुआ था पाँच पंद्रह अप्रैल से छब्बीस पंद्रह मार्च से छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। तो छब्बीस अप्रैल को एग्ज़ाम ख़त्म हुआ था, ठीक है। पाँच मार्च को इसका एडमिट कार्ड आ गया था, पाँच मार्च को एडमिट कार्ड आ गया था। और रिज़ल्ट कब आया, रिज़ल्ट कब आया, रिज़ल्ट मैंने आपको दिखाया था, जो कि जो रिज़ल्ट आया है उस रिज़ल्ट का जो डेट है वो है तीस जून। कहने का मतलब यहाँ यही है कि अगर एग्ज़ाम हो रहा है छब्बीस अप्रैल को, ठीक है, छब्बीस अप्रैल मान लेते हैं, मतलब मोटा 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 अप्रैल ख़त्म हो गया, तो मई जून जुलाई, ठीक है, मई जून जुलाई, लगभग साढ़े तीन महीने बाद एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ रहा है, ठीक है, मई जून जुलाई, ठीक है, या इसको रेक्टिफाइड हम कर दे कर सकते हैं जुलाई या पूरा जुलाई, पूरा मई बीत गया, पूरा जून बीत गया, पूरा जुलाई बीत गया, ठीक है। तो तीन महीने बाद रिजल्ट आ जाता है। लेकिन उसके पहले भी बहुत सारे एग्ज़ाम हुए हैं। अब हम लोग बात करते हैं RAEO की, ठीक है। अब RAEO की बात कर लेते हैं। RAEO का जो वैकेंसी था देखिए यहाँ है, ठीक है। RAEO का जो वैकेंसी था वो यहाँ है, RAEO देखिए यहाँ आप पढ़ लीजिए, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, ग्रुप वन और ग्रुप टू का जॉब था ये, वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी एवं वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी, ठीक है, मतलब एस ए डी ओ, ठीक है, सीनियर एग्रीकल्चर, ठीक है, हॉर्टिकल्चर ऑफिसर, ठीक है। तो यहाँ क्या था, सॉरी एस एच, ठीक है, डी ओ ना, एस एच डी ओ है ये, ठीक है, सीनियर हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर। तो यहाँ देखिए ये जो वैकेंसी आई थी आपको पता ही है, इसका एग्ज़ाम हुआ था जुलाई को, और इसका जुलाई को एग्ज़ाम हुआ है तो जुलाई से अगर आग जोड़ा जाए, पूरा जुलाई अगर हम मान लें, ठीक है, तो अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर चल रहा है, तो इस नवंबर के लास्ट तक या दिसंबर के पंद्रह तारीख तक आपकी रिज़ल्ट आने की संभावना है, क्योंकि इसके पहले भी बहुत सारे एग्ज़ाम हुए हैं जिनका अभी तक रिज़ल्ट नहीं आया है। अगर देखा जाए तो इनका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया, जैसे प्री नर्सरी टेस्ट का है, रिक्रूटमेंट के जो भी एग्ज़ाम हुए हैं इनके अभी तक रिज़ल्ट नहीं आए। देखिए इसके भी नौ जू नौ जुलाई को एग्ज़ाम हुआ है, इसका भी रिज़ल्ट नहीं आया। तो सबके रिज़ल्ट आएंगे इस साल के लास्ट तक ज़रूर आ जाएंगे, मतलब पंद्रह, आप कह सकते हैं कि पंद्रह दिसंबर तक आपके रिज़ल्ट आ जाएंगे, ठीक है। तो जैसे आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जो भी फ्रेंड इसको लेकर क्यूरियोसिटी में है कि कब आएगा रिज़ल्ट, और अपनी तैयारी करते रहिए, रिज़ल्ट के भरोसे मत बैठिए, बहुत सारी वैकेंसीज आ रहे हैं और उसकी प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जैसे ही रिज़ल्ट आएगा मैं उसका एक वीडियो बना के अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और ठंड बढ़ गई है तो ठंड को देखते हुए अपने आप को केयर करिए, क्योंकि ठंड ठंड का जो प्रकोप है वो मौसम चेंज हो रहा है, जिस वजह से तबीयत ख़राब हो जा रही है। तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहा था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye students.